इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और ये हमारे trigonometry के कंप्लीट कोर्स का जो सीरीज़ है उसका एट्थ नंबर वीडियो है। ये क्वेश्चन मैंने लिया है rs aggarwal से, उसका एग्जाम्पल नंबर 27 है। देखिए क्वेश्चन में क्या Prove करने बोला है आपको। Prove that square root of one plus sine theta by one minus sine theta plus square root of one minus sine theta by one plus sine theta is equal to two times of sec theta. बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। इसको आप सॉल्व करेंगे कैसे? देखिए ऑप्शन क्या अवेलेबल है आपके पास, सबसे पहले आपको ये देखना है। अगर आपको कहीं पर भी लेफ्ट हैंड साइड में स्क्वायर गिवन होता है किसी रेशियो के ऊपर तो आप फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पर वैसा ऑप्शन अवेलेबल है नहीं। फिर आप टेन, कोसेक, सेक और कॉट इन सबको साइन और कॉस में कन्वर्ट कर देते हैं। कन्वर्ट करके आगे सॉल्व करते जाते हैं, कहीं ना कहीं स्क्वायर मिल जाता है, फिर फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पर वो वाला ऑप्शन भी अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर आप कर क्या सकते हैं, यहाँ पर एक ये फ्रैक्शन गिवन है, एक ये फ्रैक्शन गिवन है, इन दोनों को ऐड कर देंगे, यही ऑप्शन अवेलेबल है। ऐड करने के बाद आपको एक बार चेक कर लेना है कि इसके बाद जो स्टेप आएगा उसमें आपको स्क्वायर मिलता है क्या, या फिर जो भी मिलता है उसके आगे आप क्या करने वाले हैं। एक स्टेप आपको आगे हमेशा सोचना है। तो अगर हम इसको और इसको ऐड कर देते हैं, ऐड करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, एलसीएम लेना पड़ेगा। वन माइनस साइन थीटा को और वन प्लस साइन थीटा को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर क्या मिलता है आपको, अब तक आपको इतना ज़रूर पता होगा, कभी भी वन प्लस साइन थीटा और वन माइनस साइन थीटा मिलता है आपको, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं आप तो मल्टीप्लाई करके हमेशा क्या मिलेगा, one minus sine square theta, जो किसके इक्वल होता है, कॉस स्क्वायर थीटा के इक्वल होता है। Square root of one minus sine theta, square root of one plus sine theta, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो square root of cos square theta मिलेगा। स्क्वायर रूट और कॉस स्क्वायर मतलब आपको फाइनल आंसर मिलेगा कॉस थीटा, डिनोमिनेटर में कॉस थीटा मिलेगा। Prove क्या करना है, Prove करना है टू sec theta. जो कॉस थीटा आपको डिनोमिनेटर में मिला है उसका आप रेसिप्रोकल कर देंगे तो वो अपने आप क्या हो जाएगा, sec theta हो जाएगा, जो आपको राइट हैंड साइड ने Prove करने बोला है। मतलब आप यहाँ से ही समझ सकते हैं, आप लास्ट तक का आंसर देख सकते हैं कि आगे जैसे जैसे आप सॉल्व करते जाएंगे सबसे फाइनल आपको स्टेप करना क्या है। एलसीएम लेना है, रूट में one minus sine square theta मिलेगा जो कॉस स्क्वायर थीटा बनेगा, जो कॉस थीटा बनेगा जो ऊपर जाकर के sec theta बन जाएगा। साथ में आपको यहाँ पर टू भी दिख रहा है, इसका मतलब है कि जो फाइनल आंसर होने वाला होने वाला वो शायद ऐसा होने वाला है टू बाई कॉस थीटा। आइए देखते हैं एक बार, आइए अब सॉल्व करते हैं। लिखते हैं टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड, जो गिवन एक बार वो लिख लिया, square root of one plus sine theta divided by one minus sine theta plus square root of one minus sine theta divided by one plus sine theta. इन दोनों को ऐड करना है, तो ऐड करने के पहले हम चाहे तो एक स्टेप और ऐसे लिख के दिखा दें, इन दोनों को अलग अलग लिख के दिखा दें स्क्वायर रूट के अंदर। जैसे देखिए आप इसको ऐसे लिख लें, इसको हम square root of one plus sine theta divided by square root of one minus sine theta ऐसा एक्सप्रेस करके लिख के दिखा सकते हैं। थोड़ा सा ईजी हो जाएगा समझना आपके लिए। प्लस और ये क्या हो गया, ये हो गया square root of one minus sine theta divided by square root of one plus sine theta.
इन दोनों को ऐड करना है, उसके लिए आपको इन दोनों का एलसीएम लेना पड़ेगा, इसको और इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो मल्टीप्लाई करना है तो ये दोनों स्क्वायर रूट के अंदर है, तो हम जानते हैं दोनों स्क्वायर रूट वाले पार्ट को हम एक साथ लिख सकते हैं, तो इसको हम ऐसे लिख के दिखा देते हैं, one minus sine theta multiplied by one plus sine theta. इसको और इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे, square root of one plus sine theta को जब आप square root of one plus sine theta से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा, square root of one plus sine theta whole square plus same case यहाँ पर भी है, square root of one minus sine को आप square root of one minus sine से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ भी क्या आंसर मिलेगा, square root of one minus sine theta का होल स्क्वायर। ठीक है, स्क्वायर रूट है, स्क्वायर है, दोनों कैंसिल हो जाएगा। आप जानते हैं स्क्वायर रूट का मतलब क्या होता है, वन बाई टू, तो ये वन प्लस साइन थीटा के पावर में वन बाई टू है और यहाँ पर है टू, तो वन बाई टू को आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू और टू कैंसिल हो जाएगा, तो फिर ये किसके इक्वल होगा, ये होगा वन प्लस साइन थीटा के इक्वल। आइए तो हम इसकी जगह लिख सकते हैं वन प्लस साइन थीटा, यहाँ भी सेम केस है, स्क्वायर रूट और स्क्वायर है दोनों कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा one minus sine theta divided by square root one minus sine theta को आप वन प्लस साइन थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे, ए माइनस बी को ए प्लस बी से मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर क्या आएगा, A square minus B square, मतलब यहाँ पर क्या आएगा वन का स्क्वायर माइनस साइन का स्क्वायर। ठीक है, ये साइन और ये साइन हो गया कैंसिल, क्या बचा आपके पास वन प्लस वन टू। जो हमने स्टार्टिंग में बात किया था कि इसको हम सॉल्व करते जाएंगे तो न्यूमरेटर के अंदर हमको टू मिलने वाला है ज़रूर, और वो मिल गया। और ये क्या हो गया, देखिए ये हो गया square root of one minus sine square theta, और ये भी हमने पहले ही बात किया था, स्क्वायर रूट में one minus sine square theta मिलेगा और ये कॉस स्क्वायर थीटा में कन्वर्ट हो जाएगा, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं two divided by square root of cos square theta. ये आया कैसे, आपको रीज़न लिख के दिखाना है ज़रूर से कि साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा इन दोनों को ऐड करने पर आंसर आता है वन, इसलिए one minus sine square theta किसके इक्वल हो गया, कॉस स्क्वायर थीटा के इक्वल हो गया। स्क्वायर रूट के अंदर है, स्क्वायर है, कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा आपको two by cos theta. Two by cos theta किसके इक्वल होगा, ये होगा टू sec theta के इक्वल। ये ये राइट हैंड साइड जो आपको Prove करना था, प्रूव्ड। तो बहुत इजी क्वेश्चन आपको ज़रूर समझ में आया होगा। और इस क्वेश्चन में आप देख रहे हैं कि इन दोनों फ्रैक्शंस को ऐड करना था। इसके बाद जो हम क्वेश्चन बनाएंगे उसके अंदर आपको सिर्फ इतना सा पार्ट दिया हुआ रहेगा, रूट में one plus sine theta by one minus sine theta, जो एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है, एन सी ई आर टी 8.4 का फिफ्थ नंबर का सिक्स नंबर पार्ट है, जो कि आपके board examination point of view से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद वही वीडियो बनाऊंगा मैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वीडियो के एंड में मिल जाएगा। इस क्वेश्चन में मुझे लगता नहीं आपको कोई भी प्रॉब्लम हुआ होगा। Thank you guys.